एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो रिसेंटली RBI ने OperationTwist जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इसको इंट्रोड्यूस किया है। तो यहाँ पे हम लोग को तो पहले OperationTwist समझने से पहले यहाँ पे ये समझना होगा कि यहाँ पे शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज क्या होती है या और लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज क्या होती है, और इसको जो है गवर्नमेंट जो साइमल्टेनियसली यहाँ पे सेल भी कर रही है और इसको बाय भी कर रही है। तो इसको जो है साइमल्टेनियसली सेल और बाय करने के वजह से इंडियन इकोनॉमी में इसका इंपैक्ट कैसे पड़ेगा, तो इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके जो यहाँ पे बैकग्राउंड, कहाँ से इसका बैकग्राउंड आया है, तो इसके जो देखिए आपके जो UPSC के यहाँ पे GS3 paper में यहाँ पे ऐसे टॉपिक्स बहुत ही जो इंपॉर्टेंट है, जो यहाँ पे आप जो स्टैटिक पार्ट के साथ भी रिलेट कर सकते हैं। तो ये not only from UPSC point of view, किसी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा, और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहाँ पे जो OperationTwist है, जो कि यहाँ पे साइमल्टेनियसली जो गवर्नमेंट की जो बॉन्ड्स है उसको सेल करने का और उसको जो है एक अलग टाइप के जो लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स है उसको बाय करने का यहाँ पे जो पॉलिसी किया है, तो इसी को जो है OperationTwist के नाम से देखे तो Indian version of Operation Twist है, इसको जो है अनाउंस किया है। तो यहाँ पे देखे गवर्नमेंट यहाँ पे जो लगभग दस हजार करोड़ का जो बॉन्ड्स है, तो जो लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स जो है ये जो मैच्योर होगी ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स से लेकर ट्वेंटी थर्टी तक, इसको बाय करेगी और उतना ही अमाउंट यानी कि दस हजार करोड़ रुपीस का यहाँ पे जो ट्रेजरी बिल्स है, तो इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, ये जो यहाँ पे गवर्नमेंट सेल करेगी। तो यहाँ पे देखिए देश में यहाँ पे लिक्विडिटी जो है, लिक्विडिटी अभी लोगों के पास जो है पैसा कंज्यूम नहीं हो रहा है, ये पैसा जो है बढ़ती जा रही है। तो इसको गवर्नमेंट ने ये जो एक ऐसा टूल है जिस टूल के जरिए गवर्नमेंट यहाँ पे लोगों से जो है उनकी जो लिक्विडिटी जो है यहाँ से लेके यहाँ पे लोगों को यहाँ पे जो है इंस्पायर कर सकते हैं कि उन लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करें। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के जरिए यहाँ पे जो है मेन जो इकोनॉमी को रिवाइव किया जा सकता है। तो देखिए OperationTwist ये पहली बार यूज किया गया था RBI के द्वारा, जो लास्ट ईयर यानी कि दिसंबर 2019 में पहली बार यूज किया गया था। तो इसका थोड़ा अगर बैकग्राउंड भी हम लोग समझ लेंगे तो इजी होगा। तो OperationTwist ये जो है एक डांस जो है डांस फॉर्म से ये पहले एक्चुअली ये इसका कॉन्सेप्ट आया था, तो चबी चेकर का एक जो डांस फॉर्म है 1961 में ये इंट्रोड्यूस हुआ था। तो इसमें एक्चुअली उन्होंने जो है अपने फीट्स को एक साथ ही ट्विस्ट किया था। तो इसी कॉन्सेप्ट से लेकर 1961 में जो यूएस के जो फेडरल रिजर्व बैंक है, जैसे कि भारत में RBI है तो वहाँ पे इसी कॉन्सेप्ट को लेके यहाँ पे जो साइमल्टेनियसली जो सिक्योरिटीज को सेल करना और बाय करना यहाँ पे जो है गवर्नमेंट ने, जो यूएस के गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था। तो इसी को अगर हम लोग एक इमेज के जरिए देखेंगे तो हम लोग को समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पे यूएस का जो फेडरल रिजर्व है, यहाँ पे जो शॉर्ट टर्म यहाँ पे जो सिक्योरिटीज है उसको यहाँ पे सेल करती है। तो यहाँ पे जब सेल करने के बाद जो भी पैसा यहाँ पे आता है उसी पैसों से यहाँ पे जो है यहाँ पे क्या करते हैं, जो लॉन्ग टर्म जो सिक्योरिटीज है ये बाय कर लेती है। तो इसका नतीजा क्या होता है, इसका जो मैकेनिज्म क्या होता है, इसका इंपैक्ट कैसा पड़ेगा इकोनॉमी में, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है। तो इसको हम लोग थोड़ा नजर डालेंगे। तो एक सिंपल से चीज देख लीजिए कि मार्केट में किसी भी चीज का अगर यहाँ पे देखिए कि उसकी यहाँ पे अगर क्वांटिटी कम हो जाती है तो उसकी यहाँ पे डिमांड बढ़ जाती है। कि सपोज मान लीजिए कि मार्केट में अभी अगर सपोज एप्पल, एप्पल की यहाँ पे जो है उसकी अगर क्वांटिटी कम हो गई तो उसकी डिमांड बढ़ जाती है। एक सिंपल से कॉन्सेप्ट है। तो गवर्नमेंट यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि जो लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज जो बॉन्ड्स है उसको खरीद रही है, तो इससे क्या होगा कि मार्केट में यहाँ पे जो है उसकी डिमांड बढ़ जाएगी। तो इसके जो यहाँ पे उसी के हिसाब से उसके प्राइसेस भी बढ़ेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसके वजह से जो यील्ड है, तो यील्ड क्या है यहाँ पे जो इन्वेस्टर्स को यहाँ पे इन रिटर्न ऑफ उनके जो बॉन्ड मिलते हैं, ये यील्ड जो है इसका जो यहाँ पे इंक्रीज इन प्राइस के हिसाब से जो इनवर्स रिलेशनशिप है ये जो है डाउन हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए कि कम से कम इंटरेस्ट रेट में किसी भी यहाँ पे जो कस्टमर को लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज मिलेगी, तो यहाँ पे कस्टमर्स को देखे कम से कम इंटरेस्ट रेट देने पड़ेंगे। तो उन लोग के पास यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी होगी कि उन लोग जो है लॉन्ग टर्म लोन्स को ले सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म लोन्स उन लोग कहाँ पे लेंगे, ताकि उन लोग घर खरीदेंगे, यहाँ पे कार खरीदेंगे, अलग अलग फाइनेंशियल प्रोजेक्ट्स में यहाँ पे इंड्यूस करेंगे, यहाँ पे इन्वेस्ट किया जाएगा। तो इसमें जो है उनको इंटरेस्ट रेट जो है कम से कम देना पड़ेगा। और इसमें गवर्नमेंट यही चाहती है कि शॉर्ट टर्म जो यहाँ पे सिक्योरिटीज है इसमें जो यहाँ पे गवर्नमेंट जो है इसको because cell कर रही है तो इसकी डिमांड यहाँ पे ज्यादा हो जाएगी, तो इसकी जो डिमांड यहाँ पे डाउन हो जाएगी। तो गवर्नमेंट यहाँ पे ये नहीं चाहती है कि अभी जो है अभी इस लिक्विडिटी क्रंच के टाइम में यहाँ पे लोग जो है शॉर्ट टर्म जो सिक्योरिटी शॉर्ट टर्म यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट करें, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के बारे में चाहते हैं। तो इसके जरिए इकोनॉमी में जो कंजम्पशन है ये ज्यादा होगी, लोगों की यहाँ पे स्पेंडिंग ज्यादा होगी और यहाँ पे जीडीपी जो प्रॉब्लम में है उसको यहाँ पे जो है रिवाइव किया जा सकता है, उसको यहाँ पे ग्रोथ में लाया जा सकता है। तो ये एकदम सिंपल सा यहाँ पे फॉर्मूला है। इसको अगर आपने समझ लिया तो मान लीजिए कि पूरी की पूरी यहाँ पे वीडियो आपके यहाँ पे कमांड में होगी। सिंपल सी कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे देखिए लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी को गवर्नमेंट यहाँ पे खरीद रही है, शॉर्ट टर्म को यहाँ पे सेल कर रही है। गवर्नमेंट नहीं चाहती है शॉर्ट टर्म को लोग, शॉर्ट टर्म में लोग इन्वेस्ट करें, लॉन्ग टर्म पे इन्वेस्ट करें, यानी कि मोर देन वन ईयर, ताकि यहाँ पे जो जीडीपी हो, यहाँ पे इकोनॉमी को यहाँ पे जो ऊपर लाया जा सके। तो यही कॉन्सेप्ट के वजह से यहाँ पे OperationTwist, एक तरफ से गवर्नमेंट जो है शॉर्ट टर्म जो सिक्योरिटीज को यहाँ पे सेल करिए ताकि इसको डिमांड कम किया जाए और जो लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज को खरीद रही है जिसकी वजह से इसका डिमांड बढ़ाया जा सके। तो यहाँ पे देखिए कि जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी हम लोग बात करें, ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्चुअली में है क्या? तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी को इन शॉर्ट फॉर्म G-Sec भी बोला जाता है। एक ट्रेडेबल इंस्ट्रूमेंट है जो सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट के जरिए इसको जो है इशू किया जा सकता है। स्टेट गवर्नमेंट भी इशू करती है, आपको शॉर्ट जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो ये गवर्नमेंट का जो डेब्ट ऑब्लिगेशंस को एक्नॉलेज करती है। तो यहाँ पे देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे ट्रेजरी बिल्स जो है, बॉन्ड जो है या फिर डेटेड सिक्योरिटी यानी कि ये एक्सपायर कब होगी इसके बारे में भी मेंशन करते हैं, तो ये इशू करती है। और स्टेट गवर्नमेंट सिर्फ जो है बॉन्ड्स और जो डेटेड सिक्योरिटीज ही इशू कर सकती है, ट्रेजरी बिल्स इशू नहीं कर सकती है। तो इसको जो इशू करती है स्टेट गवर्नमेंट, इसको बोला जाता है स्टेट डेवलपमेंट लोन्स। तो यहां पे देखिए G-Sec यानी कि जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है ये बहुत ही कम रिस्क है, यानी कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे लॉस नहीं उठाना पड़ेगा। तो ये जो है बहुत ही सिक्योर तरीका है एक जो यहाँ पे कस्टमर्स इसमें इंड्यूस कर सकते हैं, इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक चीज, यहाँ पे शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म हम लोग तब से बात कर रहे हैं, इसमें अगर थोड़ा सा और अगर हम लोग इंपॉर्टेंस देंगे तो आपको और ये कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगी। तो देखिए इकोनॉमी में जब भी आप स्टडी करेंगे आप उसको एग्जाम्पल के साथ समझिए, छोटे छोटे जो यहाँ पे कीवर्ड्स है उसमें नजर डालिएगा तो छोटे छोटे कीवर्ड से भी आपको थोड़ा सा यहाँ पे आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पे बोला क्या जा रहा है, मेन पॉइंट कहाँ पे यहाँ क्या गया। तो शॉर्ट टर्म यानी कि जो कम टाइम के लिए और लॉन्ग टर्म यानी कि ज्यादा टाइम के लिए। तो शॉर्ट टर्म में क्या होता है, यहाँ पे जो इसको ट्रेजरी बिल्स जो है या फिर जो इसमें जो मैच्योरिटी होती है ये लेस देन वन ईयर। तो इसमें अगर देखें तो तीन मेन टर्म जो टेनर अगर देखा जाए, एक तो है तीन महीने का लगभग 91 डेज का, दूसरा है यहाँ पे 182 डेज का यानी कि लगभग छह महीने का, और तीसरा जो है यहाँ पे लेस देन वन ईयर यानी कि 364 डेज का। तो यहाँ पे ये बहुत ही शॉर्ट टर्म्स में ये मैच्योर हो जाती है। लेकिन लॉन्ग टर्म जो है इसको गवर्नमेंट बॉन्ड्स भी बोला जाता है या फिर डेट डेटेड सिक्योरिटीज भी बोला जाता है, जिसको मैच्योर होने में मिनिमम वन ईयर या उससे भी ज्यादा टाइम लग जाते हैं। तो ये देखिए पहली बार जो है लगभग ट्वेंटी थर्ड दिसंबर 2019 में गवर्नमेंट जो है Indian version of OperationTwist जो है स्टार्ट किया था। तो ये जो है ये इसके हिसाब से गवर्नमेंट ने यहाँ पे जो शॉर्ट टर्म जो यहाँ पे जो टोटल सेल जो किए थे लगभग 6,825 करोड़ यहाँ पे शॉर्ट टर्म जो सिक्योरिटी सेल किए थे, और जो लॉन्ग टर्म खरीद लिया था 10,000 करोड़ का लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी जो है गवर्नमेंट ने खरीद लिया था। तो इसको अगर आप लोगों ने समझ लिया तो आपको कॉन्सेप्ट यहाँ पे इजी हो जाएँगे आपके लिए। तो यहाँ पे देखिए जो ओपन मार्केट ऑपरेशंस हम लोग बात करें, इसके थ्रू ओपन मार्केट ऑपरेशंस को इसमें जो है इसमें एक यूज किया जाएगा। तो ओपन मार्केट मार्केट ऑपरेशंस ये एक क्वांटिटेटिव मॉनेटरी पॉलिसी टूल है जो RBI यहाँ पे यूज करती है, जिसके जरिए यहाँ पे लोगों से यहाँ पे जो लिक्विडिटी है इसको सक करके यहाँ पे ये किया जाता है कि लोग यहाँ पे इन्वेस्ट करें, लॉन्ग टर्म जो पॉलिसीज है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में यहाँ पे इन्वेस्ट करें, ताकि यहाँ पे जो देश की इकोनॉमी में जो मनी सप्लाई है उसको यहाँ पे कंट्रोल किया जा सके। और भी मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स है जैसे कि रेपो रेट, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, कैश रिजर्व रेशियो है, यहाँ पे स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो है। तो यहाँ पे ओपन मार्केट ऑपरेशंस इसको कंडक्ट कौन करती है, RBI, reserve bank of India करती है, ताकि इसके जरिए जो यहाँ पे सिक्योरिटीज को सेल करना और सिक्योरिटीज को बाय करना दोनों को ही यहाँ पे अलग-अलग कंडीशन में कर सकती है। तो यहाँ पे देखिए थ्रू ओपन मार्केट ऑपरेशन यहाँ पे जो भी सिक्योरिटी सेल किया जाता है ये डायरेक्टली पब्लिक में सेल नहीं होता, ये थ्रू कॉमर्शियल बैंक्स के थ्रू यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे देखिए G-Sec यानी कि जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के जरिए यहाँ पे लिक्विडिटी जो है इसको जो है देश में एक्सेस लिक्विडिटी हो जाती है, तो गवर्नमेंट क्या करती है यहाँ पे शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज को यहाँ पे सेल कर देती है और लिक्विडिटी को अगर यहाँ पे ज्यादा बढ़ाना है तो यहाँ पे जो लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज को यहाँ पे जो है खरीद लेती है गवर्नमेंट। तो यहाँ पे देखिए इसमें मेन चीजें यही है कि देश की इकोनॉमी को यहाँ पे कंट्रोल किया जा सके, तो इसके लिए जो अलग-अलग यहाँ पे RBI अलग-अलग टूल्स यूज करती है। तो आप डेफिनेटली इकोनॉमी में ये सब पढ़ा होगा। बहुत ही इकोनॉमी का अगर हम लोग बात करेंगे जो हार्ट एंड सोल है ये है, तो आप अगर इसको समझ लेंगे तो पूरी की पूरी सिस्टम में आपको यहाँ पे अंदाजा हो जाएगा। तो ये देखिए ये हम लोग का कंप्लीट एनालिसिस था रिगार्डिंग OperationTwist. आशा करते हैं इससे आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा इसको प्लीज Like कीजिए, इसको Subscribe कीजिए, इसको Share कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोगों का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।